अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। जी, आज हमारा चैप्टर नाइन है फ्रॉम Mr Chips. तो आपको चैप्टर एट याद होगा यकीनन, और जो कल वाक़या हुआ वो भी क्लियरली याद होगा। तो मैं चाहता हूँ कि उसके हम कुछ क्वेश्चन आज कर लें, ठीक है। इसको कुछ पढ़ लें, इसको थोड़ा पढ़ लेते हैं, फिर क्वेश्चन लाजमी करने हैं हमने चैप्टर एट। मैंने कहा आपको मार्क नहीं करवाया जी। देखिए ज़रा इसे। Chips changed his more commodious apartment in schoolhouse for his old original bachelor quarter. Chips ने क्या किया जी? चिप्स ने आम, अपना चिप्स स्कूल स्कूल में ना Mr Chips को एक घर मिला हुआ था, एक अपार्टमेंट था उसके पास, वो खासा कमोडियस था, स्पेशियस था, वसी था। तो कैथरीन की डेथ के बाद चिप्स ने चाहा कि वो अपना जो वसी क्वार्टर है स्कूल हाउस में, जो स्कूल में जो घर बने हुए हैं, जो उसमें वहाँ पे उसका जो क्वार्टर है, वो चाहता था कि वो उसको चेंज कर ले। तो चिप्स ने जो है ना अपना स्कूल हाउस में जो एक वसी उसे अपार्टमेंट मिला हुआ था, उसने उसे अपने पुराने जो कंवारे दौर के जो घर था उसका, उससे बदल लिया। यानी स्कूल में जहाँ वो रहा करता था पहले, when he was bachelor, when he was unmarried, ठीक है। तो अब कैथरीन की डेथ के बाद उसने क्या किया, उसने अपना क्वार्टर चेंज कर लिया और कहाँ पर आ गया, जब वो जिन क्वार्टर्स में वो अपनी शादी से पहले रहा करता था। He thought at first he would give up his house mastership. ये चिप्स बेसिकली वो जो स्कूल था ना, ब्रुकफील्ड स्कूल था, ब्रुकफील्ड स्कूल एक अकामती इदारा था, बोर्डिंग स्कूल था, ठीक है, बोर्डिंग स्कूल। वहाँ बच्चे पढ़ा भी करते और रहा भी करते थे। तो चिप्स जो है उन तमाम स्टूडेंट्स के हॉस्टल्स का इंचार्ज भी था, हाउस मास्टर, ठीक है। चिप्स को ख़याल आया कि वो क्यों ना इसको छोड़ दे, ये ओहदा छोड़ दे, हाउस मास्टरशिप का ओहदा छोड़ दे। But his head persuaded him otherwise. लेकिन उसके जो स्कूल का हेड था उसने उसे राज़ी कर लिया कि नहीं भाई तुम ये काम करते रहो। लेटर ही वाज ग्लैड, और बाद में वो खासा खुश भी हुआ चिप्स, ठीक है। यानी पहले वो उसका दिल कर रहा था कि वो स्कूल छोड़ दे, यानी स्कूल में ओहदा छोड़ दे, ये वाला हाउस मास्टरशिप का ओहदा इसे छोड़ दे, और लेकिन उसके प्रिंसिपल ने उसे कन्विंस कर लिया और वो फिर बाद में खासा खुश हुआ क्योंकि उसे एक मसरूफियत का बहाना मिल गया था। और आप जानते ही हैं कि अगर वो मसरूफ़ ना रहता तो फिर वो सारे ख्वाब ही देखता बस। The work gave him something to do. उस काम ने, यानी वो जो काम था ना, वो जो ओहदा था, उसने उसे कुछ करने को दिया, यानी उस ओहदे ने उसको मसरूफ़ कर दिया mentally, physically. Filled up an emptiness in his mind and heart.
और उसके दिलो दिमाग में जो एक खला था जो कैथरीन के बाद पैदा हुआ, इस मसरूफियत उसको भर दिया। He was different, he was different, वो अब मुख्तलिफ था। Everyone noticed it, हर बंदे ने ये बात नोटिस की कि अब वो खासा मुख्तलिफ था, बहुत बदला हुआ था। Just as marriage had added something, जैसे कैथरीन से शादी ने उसकी ज़िंदगी को चेंज कर दिया, उसकी ज़िंदगी में बहुत सी बातों का इजाफ़ा कर दिया, यानी उसे मेंटली, फिज़िकली, अपेरेंटली और मतलब हर लिहाज से उसको चेंज कर दिया था ना उस शादी ने। तो जैसे शादी ने चिप्स को चेंज कर दिया, सो did bereavement, अब उस दुख ने भी चिप्स को ऐसे ही बदल दिया। बेरीवमेंट मतलब sorrow, grief, sadness. After the first stupor of grief, he became suddenly the kind of man whom boys, at any rate, unhesitatingly classed as old. तो उस गम के पहले स्टूपर बोलते हैं सकता, ठीक है, इंतहाई सदमा। तो उस दुख के सदमे के बाद या उस वाक़े के सदमे के बाद, स्टूपर मतलब ट्रांस, बहुत गम की कैफियत। उस सदमे के बाद क्या हुआ जी? He became suddenly the kind of man, वो एक ऐसा यानी उस किस्म का आदमी बन गया <clears throat> जिसको लड़के बगैर हिचकिचाहट के क्लास्ड एज ओल्ड, बूढ़ा कहा करते। <clears throat> ठीक है, वो मतलब ऐसा आदमी बन गया जिसे लड़के अब बूढ़ा कहा करते कि ये ओल्ड है, बूढ़ा है। ऐसा क्यों कहा? क्या वो काम करना छोड़ दिया था उसने, चिप्स ने? क्या वो सुस्त हो गया था? क्या कुछ और प्रॉब्लम था? देखते हैं ज़रा। It was not that he was less active, बात ये नहीं थी कि वो अब लेस एक्टिव था, वो मतलब सुस्त हो गया था। He could still knock up a half century on the cricket field, वो अभी भी क्रिकेट के मैदान में आधी सेंचुरी बना सकता था, यानी पचास स्कोर बना सकता था। Nor was it that he had lost any interest or keenness in his work, ना ही ये बात थी कि वो अपने काम में जो शौक़ था, जो दिलचस्पी थी, वो छोड़ चुका था, ऐसी कोई बात नहीं थी। उसे इंटरेस्ट भी था काम में अपने, वो बहुत एनर्जेटिक भी था, वो बहुत एक्टिव भी था। And too his hair had been greying for years, और ये भी कि उसके बाल जो है ना कई सालों से सफ़ेद हो रहे थे, तो ये बात भी नहीं थी, उसके बाल तो ऑलरेडी सफ़ेद थे। येट हुआ ये, नाउ अब आकर फॉर the first time पहली मर्तबा पीपल सीम टू नोटिस it, लोगों ने इस बात को नोटिस किया, लोगों ने इस बात को ऑब्ज़र्व किया, मुशाहिदा किया। यानी उसके बाल तो कई अरसे से, काफ़ी अरसे से, कई सालों से सफ़ेद हो रहे थे ना, लेकिन पब्लिक ने, आवाम ने, स्टूडेंट्स ने, टीचर्स ने अब आके, स्पेशली स्टूडेंट्स ने अब अब नोटिस किया कि चिप्स के बाल सफ़ेद हो रहे हैं। तो उन्होंने क्या कहा जी? ओल्ड, बूढ़ा। He was fifty, वो पचास साल का था।
Once, after some energetic fives during which he had played as well as many a fellow like half his age, he overheard a boy sing. तो अब वो पचास साल का था तो एक मरतबा बड़े एनर्जेटिक बड़े तवाना किस्म के पाँच पाँच स्कोर बनाने के बाद मतलब क्रिकेट में which he had played as well as many a fellow half his age यानी उन उस दौरान वो इतना अच्छा खेला था he had played as well इतना अच्छा खेला था as many a few half his age जैसा कि fellow sorry as many a fellow half his age यानी उस दौरान वो इतना अच्छा खेला था जैसे उससे भी आधी उम्र के लोग खेलते हैं, ठीक है, नौजवान लोग खेलते हैं। ही उस दौरान इसने क्या सुना? He overheard a boy saying उसने एक बॉय को ये कहते हुए सुना ओवर हर्ड बोलते हैं चुपके सुनना not half bad for an old chap like him तो वो कहते हैं not half bad ज़्यादा बुरा तो नहीं है फॉर एन ओल्ड चैप एक ऐसे बूढ़े आदमी के लिए लाइक हिम उस तरह के। यानी इस तरह का बूढ़ा आदमी, यानी उसने कहा कि इस तरह के बूढ़े आदमी के लिए इस तरह खेलना बुरा तो नहीं है। मतलब बात था कि वो तारीफ़ कर रहा था कि बहुत अच्छा खेला Chips. Chips when he was over eighty जब चिप्स तकरीबन अस्सी बरस से ऊपर का था used to recount that incident with many chuckles तो वो इस वाक़े को बहुत दबी दबी हँसी के साथ जो है वो याद किया करता था। रिकाउंट बोलते हैं याद करना, दोहराना। वाक़या कौन सा है जी? वाक़या ये है, वाक़या है जी नेलर के बारे में। तो एक लड़का था, नेलर एक आदमी था, लड़का था, उसने चिप से कहा था ओल्ड एट फिफ्टी ई कि पचास साल की उम्र में बूढ़ा हो जाना? I it was Naylor ये नेलर था who said that जिसने ये बात कही थी, ठीक है? ये नेलर ने कहा था चिप्स को कि भाई पचास साल की उम्र में बूढ़ा हो जाना, यानी उसने चिप्स को ना बूढ़ा कहा था पचास साल की एज में। अब कहता चिप्स कहता जी and Taylor Naylor can't be far short of fifty himself by now अब नेलर भी जो है ना वो पचास साल से कम का होगा। उसने कहा भी नेलर जो है ना वो भी अब पचास साल से कम, पचास साल का ही होगा तकरीबन। एक्चुअली नेलर ने चिप्स को कहा था कि चिप्स बूढ़ा है। जब चिप्स पचास साल का था तो नेलर ने कहा था कि चिप्स बूढ़ा है, बूढ़ा हो गया है। तो अब चिप्स सोचता है ये बात, अब कब सोचता है भला? जब चिप्स की उम्र ख़ुद अस्सी साल से ऊपर है। चिप्स ने सोचा भाई कि Naylor can't be far short of fifty himself by now कि अब तो नेलर भी पचास साल से कुछ कम नहीं होगा। I wonder if he still thinks that fifty is such an age क्या मैं हैरान होता हूँ, क्या वो अब भी सोचता होगा कि पचास साल उम्र इतनी ज़्यादा होती है या ऐसी होती है जिसमें बंदा बूढ़ा हो जाता है?
Last I heard of him he was lawyering आखिरी बार मैंने सुना था कि वो लॉयरिंग कर रहा है, वो वकालत कर रहा था। एंड लॉयर्स लिव लॉन्ग और वकील बहुत लंबा अरसा जीते हैं। लुक एट हेल्सबरी उसने कहा हेल्सबरी को देखो भाई हेल्सबरी को देखो ज़रा। चांसलर एट एटी टू ये करेक्टर आपने भूलना नहीं बिल्कुल भी। चांसलर एट एटी टू वो कहते हैं वो तो बयासी बरस की उम्र में चांसलर बना। किसकी बात कर रहे हैं? हेल्सबरी की बात कर रहे हैं। एंड डाइड एट 99 और 99 की एज में उसकी डेथ हुई, यानी निन्यानवे साल की उम्र में मरा वो। There is age for you अब चिप्स कह रहे हैं उससे, नेलर से कहते हैं मतलब ख़याली अंदाज में कह रहे हैं कि अभी तुम्हारे पास ख़ासी उम्र मौजूद है अभी। टू ओल्ड एट फिफ्टी पचास साल की उम्र में इतना बूढ़ा हो जाना वाई क्यों भाई? Fellows like that are too young at fifty उस तरह के बंदे तो भाई पचास साल की एज में बहुत यंग होते हैं। I was my self मैं ख़ुद भी यंग था अ मेयर इन्फेंट महज बच्चा था मैं पचास साल की एज में। मैं ही पचास साल की एज कुछ भी नहीं उसके लिए। ओके चलें ये यहाँ छोड़ते हैं फ़िलहाल और ये ना आप इसके क्वेश्चन कर लें चैप्टर एट के। शायद मैंने आपको आम, करवाए हैं या नहीं करवाए मैं देखता हूँ ज़रा।
खैरियत।